यह दियारती दोस्तों कल आपसे जो बात्चीत की थी आज उससे थोड़ा आगे की बात आपसे करूँगा आज मेरे साथ एक संकट यह है तो मुझे यहां से निकल कर ठाना तक जाना है ठाना में नौ बजे से मेरा व्याक्षान है और यहां से ठाना पहुँचने में कम से कम 40-45 मिनट का समय लगता है तो आज आपके बीच में कुछ ज्यादा बात कहने की परिस्किती में नहीं हूँ कल जितना लंबा व्याक्षान चला था आज का व्याक्षान उसका करीब करीब आदा चलेगा आप स्वदेशी अपनाएं और भारत की अर्थ विवथभा को बचाएं भारत की आज की परिस्क्तिती के भारत को बाहर निकालने में मदद करें लेकिन एक संकत हमारे देश का ऐसा है कि ज़्यादा से ज्यादा स्वदेशी सामान हम अपनाना तो चाहते लेकिन ज्यादा लोग ऐसा कहते हैं कि राजी बाई स्वदेशी सामानों का प्रचार नहीं होता लोगों को मालूम नहीं है लोगों को माहिती नहीं है कि स्वदेशी सामान क्या है जिसको हम खरीज सके हैं उसका कारण क्या है, उसका कारण ये है कि परदेशी कमपनियों के सामानों का बहुत प्रचार होता है, परदेशी कमपनियों के सामानों का सबसे ज़्यादा प्रचार होता है टेलिविजन पर, आप तबेरे से लेकर शाम तक किसी दिन एक टेलिविजन का कोई चैनल खोल कर ब जाहिरात कम सव बार आएगा, क्लोज अप सिभा का फॉरहंस का भी आएगा, फिर पेप्सी कोला, कोका कोला का भी आएगा, पचास दूसरे सावनों का भी आएगा. हमारी तकीज क्या है, कि हम सब जब तेली विजन देखते हैं, तो बार बार वो जाहिरात हमको देखना पड़ता है, हम नहीं चाहते हैं फिर भी देखना पड़ता है, हम चाहते हैं कि हम कोई सीरियल देख है, हम चाहते हैं कि हम कोई फिल्म देख है, लेकिन सीरियल के बीच में जाहिरात गुसा जेते हैं, फिल्मों के बीच में जाहिरात गुसा देते हैं पांच मिनट का सीरियल दिखाएंगे उसके बाद पांच मिनट जाहिरात दिखाएंगे दस मिनट तक फिल्म दिखाएंगे उसके बाद फिर दस मिनट जाहिरात दिखाएंगे तो बार-बार मजबूरी में हमको जाहिरात देखने पड़ते और जाने अंजाने में हम जो जाहिरात देख रहे हैं ये जाहिरात हमको धीरे-धीरे याद होने लगते हैं तो फिर हमारे इस्मरती में वो बैठ जाते हैं और हम कभी जब बादार में जाते हैं तो हमको टूथपेस के नाम पर सिर्फ कॉल ग कि तरह यादाता है जटकी 50 तरह के वेजिटेबल ऑइल भारत में विखते हैं 50 तरह के टूट सेच बारत में विखते हैं लेकिन टूट सेच वाने कॉल गेड़ थाथ लॉट यह लाइट बोस्त यहुडेजिदे बने डालडा यह इस तिग्रेट माने सिर्फ विल तो यह हमार एक बड़ी भरी कमजोरी है और यह कमजोरी हर व्यक्ति में होती है तो दिमाग के काम करने की पद्धिती सभी देश के लोगों में करीब करीब बेच जाती होती है और मादस के आदमी के दिमाग की एक कमजोरी यह होती है जिसका पाइदा सबसे ज्यादा यह परदेशी कमपनिया उठाती है कि अगर एक जूत किसी के सामने बोला जाए एक बार, फिर दो बार, फिर तीन बार, फिर दस बार, फिर पचास बार, फिर सो बार तो लगता यही सच है आपने सुना होगा एक पंच तंत्र की कहानी एक ब्राम्मन था, वो बकरी लेकर जा रहा था जो बक्री लेके जा रहा था ब्राम्मन तो रास्ते ने उसको चार चोर मिले चोर ने योजना बनाई ही कि इसकी बक्री कैसे चीनी जा तो एक चोर में कहा कि मैं जैसे कहता हूं वैसा करो तो एक चोर उस ब्राम्मन के पास गया और उसने कहा कि ये कुट्टे को लेके कहा रहे तो ब्राह्मन नेका ये कुच्टा नहीं है बकटी है उतने है तुमारा निमाग खराब हुआ भए बकटी नहीं ये मदब आ बक्री ये बहस शूरू हो गई उस ब्राह्मन और चउर के बीच में दस मीनित तक भू बहस करनेके बाद चौर चला गया उसके थोड़ी देर के तो ब्राम्मन को अपने दिमाग पर शक हो गया ति कहीं सचमा में पागल तो नहीं हूँ मैं समझ रहा हूँ जिसको बकरी सब कहते हैं यह कुट्टा है एक आदमी ने कहा दो आदमी ने कहा भी तीसरा भी कह रहा है कि यह कुट्टा है हो सकता है मुझसे कोई गल्टी हो गई हो जब तीसरा चोर उसको ये बोल कर गया कि ये कुट्टा है बकरी नहीं है तो उसके मन में शंका पैदा हो गई कि मैं शायब कहीं भूल कर रहा हूँ अभी जब वो दस मिनट और आगे बाद वो चौथा चोर आ गया के लगा अरे बेवकूफ आदमी ये कुट्टे को लेके तू कहां जाता है इसको यहीं ठेख दे तो ब्रामवन को लगा कि बाद बिलकुल पत्की है मेरा दिमाग खराब ह हुआ है जो मैंने कुट्य और को बक्री समझा और ब्रामवन में व बक्री फेड़ दी और चारे कि आपल झृट वक्रीका इस कहांशन को मतलब है कि यह जूत लोख दो बार बोल गया इंतरो चार बार जब दिया गया उसपो सुनने मौने को लगा कि शायद यही सच है अब हमारी मुश्किल क्या है कि टेलीवीजन रोज यही धंदा करता है सबेरे से शाम तक टेलीवीजन पचास बार जूट बोलेगा सौ बार जूट बोलेगा आप बार बार वो जूट देखते हैं लगाता और देखते हैं कई बार देखते हैं तो आपके मन में बैठ जाता है कि शायद यही सच है जैसे उधारण के लिए टेलीवीजन में कहा गया कॉल गेट करने से सांस की बदबू दूर होती है आपने एक बार सुना फिर दूसरी बार कहा कि कॉलगेट करने से दातों में चलन्दूर होती है सास की चलन्दूर होती है अब आपने अगर एक साल तक लगाता है इसको सुन लिया तो आपको लगेगा बात बराबर है अभी कॉलगेट ही करना चाहिए तो साथ की बद्बू भी दूर होगी, दातों की सलंग भी दूर होगी, आप को अलगेट खरीद लाएंगा और ये परदेशी कमपनिया क्या करती हैं, कि आपको कई तरह से अपना जाहिराच दिखाती हैं एक बार तो वो टेलिवीजन पर दिखाएंगे, फिर आप अगर अपने घर से बाहर निकलेंगे, किसी सरक्ट पर जाएंगे, तो वहाँ बहुत बड़े वोर्डिंग पर लिखा होगा साथ की बद्बू, गातों की सलंग, कॉल्गेट का सुरक्चा चटिए फिर आप अख़वार खोलेंगे सबेरे सबेरे, तो अख़वार के पहले पन्ने के दूसरे पन्ने पर जाहिरात होगा साथ की बद्बू, गातों की सलंग, कॉल्गेट का सुरक्चा चटिए पिर आपको इपत्रिका पढ़ेंगे पत्रिका का पन्ना उल्टेंगे वहाँ पर भी यही लिखा होगा साथ की बद्बू दातों की सड़ग अब आपने टेलिवीजन पर सुना फिर अक्वार में पढ़ा पिर पत्रिका में पढ़ा फिर सड़क पर गए तो आपने होडिंग में पढ़ा फिर दुकान के अंदर गुते तो वहां हिस्तिकर लगा हुआ है पास की बद्बू दासों की सड़क तो एक ही बात को आपने पांच बार देखा और पढ़ा तो ये बात आपको याद हो जाएगी जब याद हो जाएगी तो आप जब जाएगे दुकान पर तो कहेंगे कॉल गेट दे दो यहीं पर विदेशी कंपणी का दंदा चालू हो जाएगा तो मैंने कलके व्याक्षान में कहां कि हम तब लोग परदेशी कंपणी का सामान खरीदना बंद करें और मुझे बहुत खुशी हुई कि सब ने लेकिन आप हमारी परेशानी यह है कि परदेशी कंपणी का माल भिखना तब बंद हो जब पर परदेशी कंपणी ओंका जाहिराँ बंद है और यह टेलिविजन पर परदेशी कंपनियों का जाहिराद फैसे बंदो सकता है इसके दो रास्ते हैं एक रास्ता तो यह है कि हमारे जैसे लोग टेलिविजन के ऊपर मुकदमा करें, केश करें Supreme Court में जाए, High Court में जाए और उस मुकदमे में हम टेलिविजन को हराए और उसके बाद ये केस हम जीते हैं उसके बाद ये बंद हो जाए एक तो रात्ता ये हैं और हम इस रात्ते को अपना रहे हैं इस तमें हम लोग आजा भी बचाओ अंदोलन की तरफ से Supreme Court में एक केस लग रहे हैं और हमारे केस का जो आधार है वो ये कि जितने जाहिरात आते हैं टेलिविजन पर सब जूटे एक भी जाहिरात तही नहीं होता और बार बार जाहिरात में जो जूट दिखाया जाता है उसी जूट को देख देखकर लोगों का दिमाग खराब होता है और लोग परदेशी माल खरीज कर लाते हैं तो हमने केस किया हुआ है इसके अलावा टेलिविजन पर जितने जाहिरात आते हैं उनमें जूट के अलावा बहुत सारी उल्टी सीथी बातें भी बताते हैं जो विज्ञान के बिल्कुल उल्टी जो हमारे सबसे से बिल्कुल उल्टी तो विज्ञानिक ताके उल्टा परचार भी टेलिविजन करते हैं और ऐसे करकर के चार-पांच आधार पर हम लोगों ने मुकदमा किया है। पहले मुकदमा हमने किया था दिल्ली की लोर कोट में, निचली अदालत में, जिला अदालत में, वहां हम जीत गए, फिर उसके बाद हाई कोट में गया, वहां भी हम जीत गए, अभी सुप्रीम कोट में चल रहा है ये मुकदमा, अगर हम जीत जाएंगे, तो सारे टीवी चै कि जिन परदेशी कमपनियों के खिलाफ हमने मुकदमा किया है उनके पास करोड़ों करोड़ों रुपई की संपत्ति और हमारे पास इतना भी पहिसा नहीं है कि हम हमारे वकील को फीस देतके हैं हमारा वकील मुफत में लगता है वो गहता है राजी भाई आप ये अपने देकर वकील की है और इंदुस्तान के एक एक से बड़े वकील को नों ने कोड़ा किया तो जरूरी नहीं कि हम जीती जाएं हार भी सकते तो एक दूसरा रास्ता भी है आखिरकार हम मुकदमा जो कर रहे हैं और इस मुकदमे में हम कल को जीतेंगे को निकलेगा नतीजा यही कasking towardsomen को सकता है। आपके घर ने जाएिजेएव राफ कर दीजियें जाइराथ बंद हो सकता है। कि कईटे दुछ ह्एक आपके घर पेमी को शूक्त है उसको कर दीजें। बंद हो गया। वो गया कर नहीं? अब उसके लिए गोजने की क्या जरूरत है? यह जो दोसरा राकता है यह बहुत आसानी है क्योंकि इसका कंट्रोल हमारे हाथ मैं हम चाहे तो टेप्य विजन का प्लग निकाल सकते हैं हम चाहें तो अपने घर का सेबड़ कनेक्शन काट सकते हम चाहें तो इप्टार काट सकते हमको कोई रोकनेवाला है तो आपने खर aircraftU V 利ian कोई रोकने आएगा आएगा क्या आपको अपने रिमोट वे तो यह तो बहुत आसान काम है तो इसको कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं अरे तो तो पेजी दो बोलिए अब यह क्यों करें यह काम यह भी समझ लीजे मैंने आपको कहा कि टेलेविजन पर जब जाहरात आए तो तीवी का कि यह तेलीविजन जाहिरात नहीं दिखाता जूट बोलना तिकाता और यह तेलीविजन जाहिरात के माध्यम से लगाता जूट बोलता रहता तो तो बोजन क्यों करते हो ऐसा करो कल से बोजन करना बंग और एक एक लाइज भॉय खरीदो और दिन में दद्दस बार लगाओ तंदुरुस्टी बनेगी तो तुर यह तीजी कैसे कहता है तंदुरुस्टी है वहां लाइज वॉय है जहां जूट है ना अचा पिर एक दूतरी बात सुनो तेलिविजन द्राइज़न क्या च quirky ठीफ्ट रडी है फुटबॉल कहिलना नहीं जानता जब लाइज वोई लगाशे फुटबॉल खेलने जाता है प्रम प्रांस लोग बशे एक बात बताओ में अगर लाइज गाने से खिलाडी चैंपियन होता वाहरत की फुटबॉल टीम अभी क्यों चेलि विशुकप हुआ था अभी फ्रांस में विशुकप हुआ था। अभी फ्रांस नाम के देश में फुट बॉल का विशुकप वा था। उस विशुकप में भारत ही नहीं खेला बागी सब खेले। चीन खेला, जापान खेला, जर्मनी खेला, अमरीका खेला, सीडन खेला, केमरून खेला, तुमको मालूम है केमरून कितना बड़ा देश है, यह जो गोगंडी गाओं है न, इसका आधा, तुमारे गाओं का आधा है, एक देश उसका नाम है केमरून, हो खेला फुटबॉल के प्रवादी वाले थेले ही नहीं क्यों थेले लाइज बॉइ नहीं था अगर हर खिलाडी को एक एक लाइज बॉइ दिया हो तो चैंपियन तो हम भी बन जाते नहीं अगर तो यह तीवी जूट बोलता है इसका मतलब क्या है जो कितानों में छुप गए इनको बहुत और तंदुरुस बनाता है अभी तुमको मैं एक माहिती देना चाहता हूं कि यूरोप के देशों में लाइफ बॉय बिखता है खासकर हॉलेंड में काफी बिखता है लेकिन वहां लाइफ बॉय को कहते हैं कार्बो लिख तो और उस पर अंग्रेजी में लिखा होता है और ली फॉर डॉंग अब अगर नहा रहे हो तो सोच लो क्या हो रहे हो तुम यह तो कुटों के नाने वाला साबुन है इससे हमको नाना चाहिए तो इसलिए लाइफ बॉय भी बन करो और तीवी का जाहराद भी बन करो तुमने टीवी कितना पागल बनाता कितना जूट बोलता और यह बात लाइफ बॉय है जहां तंदुरुस्ती है वहां पिछले पचास साल से बोल रहा थी तीवी बोलता था अभी 14-15 साल से तो उसके पहले यह जाहराद तिनेमा में आता था उसके पहले यह जाहराद है जिवीधन ज्वीजन को ऑट कोम् से था और तो पागल लुट कभी दिखो मत तो एलीवीजन को n Himself को एक दूसरा उडाबभार नदेता अप्त आ कि बॉलता नदे हो डूप बोलता है पैलिवीजन में जहरात आता है कॉम्पलाउन का उसमें प्टोटा सा बच्चा कहता है I am a कॉम्पलाउन बॉइ कहता है पर एक चोटी सी बच्ची इस में आप इस मतलब तमझो मैं मैं कॉम्पलाउन का लड़का हूँ पिर यहिप कह रही है मैं कॉंपलॉन कील रखी हूं कि अभी तुम को मालूम है क्या है कॉंपलॉन के विपा कश को कुछ कॉंकर नहीं देखेगा हाथ उठाओ जड़ा आँ शाबाज बच जाओ ये टीवी सिर्फ जूट दिखाता है जूट के अलावा कुछ दिखाता ने तुम को एक तीसरा उधारव देता हूं तीवी में एक जाहरात आता है उसमें दिखाते हैं उसका नाम है राटो में क्या कहत है अरे भाँ कि आए ऐसा भी पहना आता है दुनिया ने जिस से लिख से लिख सब हो जाए एक कि जूट है कि नहीं कि जूट देखना से यह और टीवी पर जाहरा आता चांच में दिखाते हैं लवली कि जोरे पन की क्रीम अभी तीवी रोज कहता है अभी तुम लोग मुझे यह बताओ कि अगर फेर नवली लगा के सब गोरे हो जाते तो दक्षिर भारत में तो कोई काला नहीं होना चाहिए अभी तक स्बर्ण का सब्सक्राइब शुक्राइब को में सब्सक्राइब करें अभी तो इसलिए टीवी का बन करो गें अरेखना बन कि उसके बड़ा बर भर जूत दिखाता है यह चीवी क्याकर दुट दिखाते हैं तीवी में जायरात आता है वो क्लॉगेट का जायरात में क्या दिखाते हैं दो पती-पत्नी साथ-पत्नी साथ-पत्नी मूँ फेर में सी किसे अपने पती सिप क्या बोलती है कैसे कहूं इनकी सांस में बद्जू आती है उसकी सहील है सांस में बद्भू चल मेरे साथ दोनों डॉक्तर के पास जाते हैं तो अपनाया नहीं आए थाएगी तो उनकी पत्नी कॉल्गेट खरीद लाती है अपने पती को कहती है कॉलिवㄦ घृतो तो पती महुद है कॉलिवेट करने के बाद लिख पती के नजधीक बीख्सोमिल और नीचे एक Г्लाहें टिक से हैं दूर-धिक बारतिय संस्कृति में कहते हैं पती-पत्मी का रिष्टा परस पर प्रेम पर विश्वास पर तद्भाव पिटिका हुआ यह टेलिविजन कहता है नहीं कॉल गेट पेस्ट पिटिका हुआ है इसलिए तुम जिसको टेलिविजन कहते हैं उसको में इडियक बॉक्स तैट और कभी-कभी यह इतना इडियोसिटी दिखाता है तेलिविजन तेलिविजन ने जायरात आता है शिकलेट की गोलियों का अब उसमें क्या भिगाते हैं एक लड़का है दिखने में बहुत ही इसका मतलब तमस्के भारत की सुंदर लड़कियां इतनी फाल्तु है क्या जो चिकलेट की गोली पर किसी के भी पीसे चल भाए तुमको मालूम है इससे बड़ा महिलाओं का कोई दूसरा अपमान नहीं है यह रोज चैलिविजन हमारे देश में इसी तरह की उल्टी उल्ट कि बाते दिखाता है तो मैंने तुमको पहले कहा कि इसलिए टीवी नहीं देखना चाहिए क्योंकि यह सब जूट दिखाता है कुछ बच्चे ऐसा कहते है राजी बाई आपकी बात हमने मान ली अभी हम टीवी में जाइरात तो नहीं देखेंगे लेकिन कुछ बच्चे कहत अब तुम लोग मुझे यह बताओ कि अब तुम लोग मुझे यह बताओ कि ऐसे घटिया घटिया जी फाल्तू के गीत देखने चाहिए और यह फाल्तू के गीत ऐसे हैं जिनका कोई मतलब नहीं है कि एक-एक से ऐसे ऐसे चीन लिखते हैं इंदुस्तान ने और उनको थिनेवा में भर भर के दिखाते जिसका कोई मतलब नहीं को यह एक और फिर उसी को गाते हैं तुमके मालूम हैं बहुति निक जाता था भगतिंग आता था मेरा रंदे वसंती चोला किस विद्धियार्थी को ये गीत फूरा आता है किसी को नहीं आता और अभी मैं पूछू आती है क्या खंडाला किसको आता है देखो कितने हाथ उठा दिये मेरा रंदे वसंती चोला किसी को नहीं आता जो आना चाहिए गीत वो नहीं आता और जो नहीं आना चाहिए वो हम सब जानते हैं हमारा दिमाग खराब हो रहा है इसलिए मेरा तुमसे दूसरा भी निवेदम है कि ये फॉल्टू के घटिया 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 गीत देखने बन करो तुमको मैं इस बहुत मारमिक बात पूछना चाहता हूं मानलो तुमारी माताजी तुमारे साथ बैठी है और पेलिवीजन पर गीत आता है चोली के पीछे क्या है अपनी मा के साथ बैठ कर ये गीत देख सकते हो मालनो तुम्हारे साथ तुम्हारे पिताजी बैठे और गीत आता है चीज बड़ी है मसमस देख सकते हो उतने पिताजी के साथ बैठ कर मालनो तुम्हारी बड़ी बहन तुम्हारे साथ बैठी है और गीत आता है आती है क्या खन नाला देख सकते हो तो जो गीत हम अमारी मा के साथ नहीं देख सकते...... बैट कर नहीं डेख सकते वह थी तीवी पर क्यों देखे। कमझ मेँ आया? इसलिए हीत्पूरा देखना बन करोगे। फिरुप शुप्टन बन करोगे देखना। कौन बन करएगा। हात उठाओ। अभी हात नीचे चर्थ अभी एक पीसरी बात और समझाता हूँ कुछ बच्चेह साब वोलते हैं कि राजी बाई आपकी वाथ समझ में आई अभी हम चित्रहार नहीं देखेंगे यह फाल्टुके जीद नहीं देखेंगे लेकिन कुछ बच्चे कहते हैं उसमें कि अपर आप सिरियल ने हैं। अबेत। सब में सिरियल थां आपके। थाने हैज इक अमक्राद करने है। पती पती के जगड़े, बाप बेटे के जगड़े, अलोसियों के आपस में जगड़े, भाई बेहन के जगड़े, मा बेटे के जगड़े, मा बेटी के जगड़े, बाप बेटी के जगड़े, बाप बेटे के जगड़े, बिजनिस पार्टनर के आपस में जगड़े, कोई कि दिखाते हैं जिन के बारे में कभी कलपना भी नहीं करकते है। तुम लोग मुझे बहुत इमांदारी से बताओ, कि सवाम मां नाँ पिस्टार के धगले आते हैं, डिए सथे तुम्हारे घर में हो थे यरोड से हैं ourselves कि अदी की रिखना था देखना चीघ नहीं, पीं धग्ता घॉर इसे की का बढ्नान चीरीन के इस मिरत की बाइन कोंगी। यह किसी इंतहान में आता है क्या पढ़ाई में पढ़ाया जाता है क्या तो पर क्यों देखें इसको तो इसलिए यह फालतू के सीरियल देखना भी बन करोगे आथ उठाओ पिर अभी आथ नीचे करो कुछ लोग ऐसा कहते हैं राजीब भाई उसमें कुछ धार्मेक सीरियल भ है लेकिन जैसे ही जारल केखेंगे किया किस्ता आया था किश में इसमें कीनारेण को कॉस smoking Vlike तरफे में कि जायंगे EL पूछा देखा तुम नहीं को याद नहीं होता कि हम नहीं यह देखा वह जो जाहिरात उन्हों नहीं दिखा दिया हमको उस जाहरात के कारण हमको तीवी का कोई किस्टा यादी नहीं रहता तो क्या फाइदा देखने से ऐसे कुछ बच्चे कहते हैं राजी बही उसमें शक्तिमान भी तो आता अभी देखो शक्तिमान ऐसा सीरियल है जो पूरी दुनिया में सबसे फालतू अभी तुम मुझे यह बताओ कि शक्तिमान नाम के सीरियल में जो शक्तिमान है वैसा तुम्हारे महले में है तुम्हारे गली में है तुम्हारे गाउं में है तुम्हारे देश में है तुद्र टीवी में कहां से आया यह शक्तिमान टीवी में कहां से आ गया साँ कर दा कि एक सथ नहीं पर तक देखते हैं बार बार देखते हैं और बार देखते हैं तो फिर पागल हो जाते। तुम को मैं एक का श्रक किस्ता बताना चाहता हूं। शक्तिमान देख देखकर हिंदुस्तान के बच्चे पागल हो रहा है। मैं तुमको एक लड़के की कहानी सुनाता हूँ। बोपाल नाम का एक शहर है। मद्यप्रदेश में। उस बोपाल नाम के शहर के बाजू में एक गाउं है। उस गाउं का नाम है सिहोर। वहाँ एक 15 साल का लड़का रहता था। और वो शक्तिमान देखकर पागल हो गया। कैसे पागल हो गया। वो बार-बार शक्तिमान देखता था। एक दिन उस लड़के को ऐसा लगा। कि ये शक्तिमान ऐसा आदमी है। जब भी कोई संकच में फस जाता है तो उसको बचाने के लिए सक्तिमान आता है। कोईज दिन उस लड़के ने क्या किया। उसके माँ और पिताजी दोनों गाउं गए थे सबजी खरीदने के लिए। लड़के ने घर का धरवाजा बं किया। और अंदर से ताला लगा दिया। रसोई घर में गया। रसोई घर में से केरोसिन ओयल लेके आया। रोकेल लेके आया। और उसने अपने पूरे शरीर पर डाल लिया। उसके बाद दियासलाई से उसने आग लगाई अपने कपड़ों में। फिर वो जलने लगा, जब वो जलने लगा तो उसने चिलाना शुरू किया, सक्तिमान आओ मुझे बचाओ, अभी सक्तिमान कहीं होता तो आता? गलो गंते टरफ टरफ कर वो बच्चा जल कर मर गया, जब तक उसके मामाप वापस लोते तब तक वो जलकर मर चुका था अभी सोचो कि शक्तिमान से कितना पागल बनते हैं बच्छे ऐसे ही मैं चंद्रपूर नाम के एक गाउ में गया था महाराश्चु में विदर्व में एक गाउ है चंद्रपूर छोटा सा जिला है वहां में एक विद्यार्थी से मिला उसकी उम्र है ग्यारे वर्ष और वो भी शक्तिमान देखकर पागल हुआ कैसे पागल हुआ वो ग्यारे वर्ष का जो विद्यार्थी है बार बार शक्तिमान देखता था बार बार शक्तिमान देखता था एक दन उसको इतनी उस्ते जना आई कि वो अपनी छट पर चड़ गया और जैसे शक्सिमान कूदता है गोल-गोल गूमते हुए वैसे कूद गया अभी सलक पे गिरा उसके दोनों पैर तूट गए मैं जब उसके मिलने गया अब इसके पैर ठीक नहीं हो पाएंगे तो पूरे जिन्दगी के लिए वो लड़का शक्तिमान के चक्कर में बर्बाद हो गया जब मैं उसके घर में गया तो उसकी मा रोती थी उसका बाप भी रोता था और मेरे सामने दोनों माबाप रोते थे और यह बोलते थे राजी भाई अभी क्या बता है हमारा तो यह अकेला बेटा था और इसकी भी जिन्दगी बेकार हो गई तो दोनों माबाप को मैंने डाज़ते हुए कहा कि तुमने जब अपने घर में टीवी खरीदा था और केबल कनेक्शन लगाया था तब यह ध्यान नहीं आया तुमको कि हमारा एक छोटा सा बेटा है वो बर्बाद भी हो सकता अब क्यों रोते हो तो उसकी माने कार होते रोते कि राजी भाई अभी हम इसलिए रोते हैं कि आप तो पूरे देश में घूमते हैं आप एक काम करिएगा कि मेरे बेटे के साथ जो घटना हुई है वो बात आप सब बच्चों को बताईएगा ताकि कोई भी बच्चा सक्तिमान ना देखते तो देखोगे शक्तिमान अभी मैं तुमको एक और सच्च्या किस्ता बचाता हूँ कि तेवीजन देखकर किस तरह से बच्चे पागल होते हैं पिछले साल एहमदाबाद शहर में एक साथ साल की बच्ची थी वो टीवी का जायराद देख देखकर कितनी पागल हुई उस ब इन देखकर में टाल पागल होते हैं तो फ़ल कर दो भाइय था मतल दर्पेल का पागल होते हैं था रग कंष्भी पागल होते हैं दाल है he तुम को मेरे शहर की एक घटना बताता हूँ मैं जिस इलाबाद नाम के शहर में रहता हूँ वहां एक ने परोथी का बेटा जिसकी उम्र थी मुश्किल से पांस ताजे पांस ताल एक दिन वो भी पागल हो गया TV देखकर जगी तहीं क्वेसे पांस ताल का बच्चा था दो कि एक दिन उस बच्चे को ऐसा लगा कि टीवी में जो कुछ दिखाते हैं वो तब तच होता तो उसमें क्या किया एक दिन वो अपनी छट पर चल गया और उसमें अपने पहर में रस्टी बांदी और चट पर से वो उल्टा कूद गया एक थम तब का जाहिरा पाता था उसमें इस बच्चे को दिखाते थे कि वो रस्टी बांद कर उल्टा कूद ता तो वो भी कुछ जया सब्पत अभी वो सबक पे गिरा उसका सिर्फ अटा और वो मर गया इसे बच्चे पागल होते हैं तीवी देखकर और फिर्फ भारत में ही नहीं अमरीका में भी बच्चे टीवी देख देखकर पागल होते हैं भारत में कम अमरीका में ज्यादा पागल होते हैं अमरीका में पिछले 35 वर्षों में तीवी देख देखकर 2 करोड बच्चे यह वहां एक दुरगजना हुई एक प्राइमरी स्कूल में दो विद्यारतियों ने जिनकी उम्र थी 11 साल और 13 साल अपने ही स्कूल के पांच विद्यारतियों का मर्डर कर दिया रायफल पे और अध्यापक उनको बचाने के लिए आया तो अध्यापक को भी गोली मार दिया अभी 11 साल का लड़का और 13 साल का अमरीका में मर्डर कर सा पुलिस में उन दोनों विद्यार्थियों को पकड़ा फिर पुलिस में उनसे पूछा कि तुम ने ये मर्डर क्यों किया तो उन दो गटनाए भारत में भी शुरूओ गई एक दिन ठाने में ठाने का नाम पुना वो ठाने में एक 13 साल का विद्यार्थी और 14-15 साल का विद्यार्थी उन्होंने अपने घर में काम करने के लिए आने वाली नौकरानी को जिन्दा जला दिया यहीं ठाने में हुआ और वो लड़की जिसको जिन्दा जलाया उसकी उम्रथी 17 साल दोनों ने उसके हाथ पकड़ लिये फिर केरोसिन ओयल डाल दिया फिर आग लगा दी वो लड़की जलकर मर गई उन दोनों विद्यार्थियों को भी पुलिस ने पुछा तुमने क्यों जलाया दोनों लड़क में टीवी देख देखकर एक लड़का तो इतना फागल हुआ कि उसने अपनी सगी बहन और बहन के पती दोनों का मर्डर कर दिया बरे भीड़ बरे सवराहे पर और उस लड़के को भी जब पुलिस वकड़ के ले गई तो लड़के ने कहा कि मैं इतना उस्थेजित हो गया था दो तीन दिन से लगाता और वो कोई ऐसी फिल्म देख रहा था जिसमें मर्डर करने दिखाते थे तो उसके दिमास में इतना बैठ गया था मर्डर करने की ब पुद भी जिला बन गया होगा उस चांगली में क्या हुआ कि एक सथ्रे साल की लड़की थी उसका नाम था अम्रता देश-पांडे उसको एक 24 साल के लड़के में अठारे बार चाकू मारा पेट में और बस इस सेंग पर और बस इस सेंग पर चाकू मारते हुए हजारों लोगों ने देखा लेकिन सब इतने नपुंसक और कायर थे कि उस लड़के को पकड़ने की हिम्मत किसी में नहीं हुई और वो चाकू मा तो जो भाई ने मुझे जवाब दिया वो मेरे लिए बहुत शौकिन था उसमें का राजीब भाई तेली विजन पर रोज चाकू मारते हुए हम देख से हैं तो बार बार ये चाकू मारते हुए जब हम देख से हैं तो हमारे मन से चाकू मारने वाले के प्रती ग्रणा कटम हो जाती है तो हम पकड़ें क्यों उसको कि उस दिन मुझे समझ में आया कि बारबार जब हम हिंता देखते हैं तैनी विजन पर वह वायक। कि हो चाय किसी की हत्या करने की हो चाय किसी को ऊपर से पटकने की हो यह बार-बार की हत्या आज नहीं होती हम बादी से बचकर निकलकर चले जाते हैं किती की dead body पढ़ी हुई हो, हम बाजू से बचकर निकल कर चले जाएंगे, ये सोचते हुए, अरे कौन सिर्जर्द लेगा, क्योंकि बार बार dead bodies देखना हमारी आदत बन गई है, TV के माध्यम से और सिरे माध्यम से, जब आदमी के मन से दया खतम हो जाती है, करुणा खतम हो ज सिनेमा देखोगे, हाथ उदा दो अब की बात, हम में से कोई भी TV नहीं देखेगा, सिनेमा नहीं देखेगा, क्योंकि ये TV और सिनेमा देखने से, ना तो हमारे जीवन का कोई फाइदा हो रहा है, ना हमारे जीवन में कोई बला हो रहा है, नुक्तान जादा से जादा हो र खराब मशीन हैं और यह मैं बोलता हूं मेरी पूरी इंजिनिरींग की पढ़ाई इसी टेलिविजम में हुई है उसके बावजूर मैं कहता हूं कि दुनिया की सबसे खराब टेक्नोलोजी क्यों तुमको एक बास गंबीर बात में समझाना चाहता हूं अगर समझ में आ जाए क कि जितनी देर हम बैठकर टेलिविजन देखते हैं उतनी देर हमारा दिमाग बंद रहता है हम कुछ सोच नहीं पाते हम कुछ सोच नहीं सकते दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जिसको करते हुए हमारा दिमाग बंदोता हूं हम जब सो जाते हैं तब भी दिमाग चालू पुस्तक पढ़ने पुस्तक पढ़ते हुए हम सोच सकते हैं कलपना कर सकते हैं जैसे उदारन के लिए मान लो तुम कोई कहानी की फुस्तक पढ़ो और एक कहानी पढ़ो कहानी ऐसी होगी एक राजा था एक राणी थी अब जैसे ही तुमने पढ़ा कि एक राजा था, एक राणी थी तुरंट तुमारे दिमाग में कलपना आएगी राजा कैसा था, राणी कैसी थी, राजा का महल कैसा था, राणी का महल कैसा था, वो रहते कैसे थे, ये सारी कल्पना एक शह में आ जाती है मन में, जब हम एक पेंटेंस परते हैं, एक राजा था, एक राणी थी, लेकिन जब टेलेविजन देखते हैं, तो ये सब कल्पना ग दिमाग के चिंतन के साथ जुड़ा हुआ है अगर हमारा दिमाग सोचता रहेगा चिंतन करता रहेगा तो कलपना आती रहेगी अगर दिमाग ने सोचना बंद किया चिंतन करना बंद किया तो कोई कलपना नहीं आती दिन्या में जिस व्यक्ति का दिमाग सोच नहीं पाता चि के से कुछ पागल कैसे हैं तो इसके दिमाग का चिंतन बंद हो जाता है वह हुँ पागल होता है तो जितनी देर हम तीवी देखते हैं हम फुद पागल होते हैं क्योंकि हम सोच नहीं पाते क्योंकि हम चिंतन नहीं कर पाते और यह सोचना और चिंतन करना जो हमारा बंद हो रहा है यहीं सथे बड़ा खत्रा है और मैं तुमको इससे भी ज़्यादा गहरी एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे दिमांस में एक हाइपो थिलमस नाम की चीज होती है और हाइपो थिलमस के पास एक मैड्यूला नाम का पोर्षन होता जब हम तीवी देखते हैं तो उसलों यह हाइपो थिलमस और मैड्यूला दोनों काम करना बंद कर देते अब मैं तुमको एक दूसरी बात बताता हूं, कि शरीर का कोई भी हिस्सा, अगर हम उससे काम नहीं करवाएंगे, और उससे काम नहीं लेंगे, थोले दिन तुम उसको ऐसे ही रहने दो, उस हिस्से में या तो सूजन आ जाएगी, या वो काम करना बन करते हूं, तुम एक दि हाथ में सूजन आ जाएगी, कूरे में, क्यों तुमने काम नहीं लिया उस हाथ पे, इसलिए वो सूजन आ गई उससे, ऐसे ही तुम एक हफते के लिए विस्टर पर लेट जाओ, पैर बिलकुल मत चलाओ, हिलाओ नहीं, दुलाओ नहीं, तुमारे पैर सूज जाएगा, फि तुमारी पीट में बड़े-बड़े ओड़े हो जाएगे, बैंसोर हो जाएगे, क्यों होता है यह सब, शरीर का कोई भी हिस्सा अगर हमने बेकार किया, उस्ते कोई काम नहीं लिया, तो वो सूजन आती है, या तो उसमें स्वेलिंग आती है, या तो वो बेकार होता, या तो उसमें जंग लगजी, अब हम सोचें कि जितनी देर हम TV देख रहे हैं, उतनी देर हमारा हाइपोसलमस काम नहीं कर रहा, हमारा मेदुला काम नहीं कर रहा, तो उसमें भी सूजन आ जाएगी, और उसमें अगर सूजन आई, तो फिर बहुत मुशक्यल हो जाएगी। तुम्हारा वो हिस्सा काच कर निकालना पड़ेगी और तब तुम्हारी जिन्दगी नरख हो जाएगी तो तुमने शुरू में तो मजे मजे में तीवी देखा लेकिन पता चला उससे तो गंबीर भीमारी हो गए और तुमको मैं एक बात और बताता हो पेखले कर चलता है तो उससे भाथी कि खतरना to निकलती कि तुमने सूरस को उगते हुए डेखा तूरग में से किरने निकलती है और आखों को जला सकती है लेटी ही किरने जुने से भी निकलती हैं इन तब तुमारी आखें क्षराब झोसकती कि अपर दिखना कम हो जाए तुमको चश्मा लगाना पड़े तुमको आंखों में दर्ध होने लगे लगाता है य। vary तीस में लेखने बोलजर इसे का गष्भिशिए होता है इसी क्राइव मैं हिस्जेwydd में माइग्रैन अजम् consumers एक मिनट में कम से कम साथ बार हमारी पलग जपतनी चाहिए एक मिनट में कम से कम साथ बार आखें बंगो नी चाहिए लेकिन हम तो टीवी देखें तो हो सकता आदा आदा घंटे तक आखें पाड़े पाड़े जेक्षे रहें क्योंकि हमारे मतलब का अगर कोई चीन आता है तो हम भूल भी जाते हैं कि हाँ आखें भी हैं अमरी तो तुम तो सत्यानाज कर रहे हो अपनी आखो इसलिए टीवी देखोगे और यह जो बात में समझा रहा हूं समझ के जाना और अपने घर में जाके अपने माँ पिता जी को भी समझाना और यह तेलिविजम देखने का शारिनिक नुक्सान है मानिसिक नुक्सान है तमय का है दो गंटे 13 गंटे हम तीवी देख सेट Campbell